ओम वंदे गौ मातरम मित्रों, YouTube channel Swasthya Raksha से मैं हूं प्रभा, आप सबका स्वागत है। आज का विषय है chakkar aana. चक्कर आने के बहुत सारे कारण हैं मित्रों, जिसमें आजकल युवा पीढ़ी में जो चक्कर आते हैं उसका मूल कारण होता है भोजन की अल्पता। जो ये जीरो फिगर का जो शौक चढ़ा है उस चक्कर में बच्चे भोजन नहीं करते हैं, सुबह खाली पेट घर से निकल जाते हैं, पानी आदि भी नहीं पीते हैं, उसमें उनको चक्कर अधिक आते हैं। इसका सबसे पहले समाधान क्या होगा मित्रों? सबसे पहले आप पानी बढ़ाइए, नाक से सांस चले इसका इंतजाम करिए। मैंने वो वीडियो पहले बनाए हैं, आप वहाँ देख लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि चक्कर आ रहे हैं तो शहद पानी अवश्य पीजिए। शहद पानी जब आप पियेंगे, शहद पानी आप अच्छे से पी सकते हैं, दिन में 1 लीटर पानी में भी आप शहद मिला के पी सकते हैं। शहद आप उतना रखिए जितना आपको मीठा अच्छा लगता है, फीका फीका पीने की आवश्यकता नहीं, आपको स्वाद आना चाहिए। और यदि डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो आप थोड़ा सा उसमें नींबू अवश्य मिलाइए और शहद थोड़ा कम रखिए आप, <clears throat> क्योंकि आपको शहद थोड़ा सा नुकसान कर सकता है, क्योंकि मुझे आपका लेवल पता नहीं कि आपका शुगर का लेवल क्या है। तो उसके अलावा आपको क्या करना है, शरीर में गर्मी बढ़ी हुई है मित्रों, गर्मी से ही अक्सर चक्कर आते हैं। पानी की कमी चक्कर आने का मुख्य कारण बनती है। और दूसरा कारण बनता है नाक से सांस नहीं चलती तो सर को ऑक्सीजन नहीं मिलता, उसमें सर कई बार घूमने लगता है, कुछ खींचने लगता है, कुछ तनाव आ जाता है। ये कारण मुख्य हैं चक्कर आने के। तो आपको क्या करना है, आप माथे के पॉइंट पर आप काला रंग लगाएं मित्रों, यहाँ पे इस तरीके से आप काला रंग लगा दें, ये मैंने आपको दिखाया। और नीचे नीला रंग है, यदि आंखों में जलन है तो आप नीला रंग भी नीचे लगा सकते हैं, पर ऊपर काला रंग आपके सर को शांत करेगा। पर नाक में नस्य अवश्य डालिए मित्रों, बादाम रोगन पतंजलि का लाके आप डाल सकते हैं। और रात को सोने से पहले दिन में एक बार फिर डाल लीजिए। और उसके अलावा जब नहीं सांस नाक से चल रही तो उसको नाक में लगा लीजिए। मैंने कई बार आप और वीडियो में भी बताया है। आप इतना करेंगे, इससे आपको चक्कर आने में काफ़ी आराम मिलेगा। और खास जो ध्यान रखना है, पानी की कमी शरीर में नहीं होनी चाहिए, इस बात पे खास ध्यान दीजिए। और कभी भी खाली पेट घर से बाहर ना निकलें। खाली पेट यदि आप घर से बाहर निकलते हैं तो आपको चक्कर आएंगे ही, कोई नहीं रोक सकता। इसको मैं भी एक बार झेल चुकी हूँ तो मुझे अच्छी तरह याद है। और खाली पेट है तो कुछ कुछ खाने को रखिए साथ में। यदि आप घर से खा के नहीं निकल पाए तो कुछ खाने के लिए रखिए साथ में। हमेशा एक बिस्किट का पैकेट कम से कम रखिए, पर बिस्किट खाने की चीज़ नहीं है, उससे पेट भरना सही नहीं होगा। तो हो सके वहां तक रोटी सब्जी खाइए। और जब ऐसा हो रहा है उस समय नारियल पानी कभी कभी यदि एसिडिटी के कारण आपको चक्कर आ रहे हैं तो नारियल पानी कदापि ना पिएं, केला कदापि ना खाएं, ये आपके पित्त को और बढ़ा देंगे मित्रों, ये आपको नुकसान कर सकते हैं। हाँ, बेल का शरबत आप पी सकते हैं, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन चक्कर आने का समाधान करना है तो सबसे पहला काम पानी बढ़ाइए, नाक से सांस चले इसका इंतजाम रखिए और भोजन का समय सही रखिए, रात का भोजन देर से नहीं, और सुबह आप भोजन किए बिना घर से बाहर ना निकलें। इतने में आपका समाधान हो जाएगा। और यदि समाधान ना मिले तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं, पर इतना करने के बाद आप मुझसे संपर्क करें। 9699791724 पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मेरे वीडियो आपको पसंद आते हैं तो लाइक करिए, क्योंकि आप लाइक नहीं करते तो मुझे लाइक कम मिल रहे हैं। और सब्सक्राइब करिए, वीडियो को अपने मित्रों को शेयर करिए। धन्यवाद। वंदे मातरम।